हाई गाईज वेलकम टो आर यूटूब चैनल दरीयल इन्वेस्मेंट डिक्सोन टेकनलोजी स्टॉक के रिलेटेड बहुत से इन्वेसर इसमें अट्रक्टेड है और साथ इसके रिजल्ट डेट के रिलेटेड बहुत से लोग इसके अंदर उच्छुक देखने को मिल रहे है इसके रिजल्ट कब आएंगे इसके लिए और साथ ही साथ इसमें मैं आपको जो एक्सपेक्टेशन लगाई जारी है रिजल्ट के लिए वो भी हम जान लेते हैं जिससे आपको एक आंदाज मिल जाएगा कि डिक्सोन टेकनलोजी के जो रिजल्ट आएंगे वो कैसे चाहिए यह अपनों आपको रिजर्स तक का वेट करना चाहिए इसके बारे में हम जान लेते हैं तो सबसे पहले में आपको यहां पर बताना चाहूंगी रिलीज्ट फॉर का स्प्रेड जो सेल से वह आप देख सकते हैं यह दोनों के बीच में आपको देखने को मिलेगी यहा हमें बड़ोतरी होते हो देखने मिल रहे हैं ऑपरेडिंग इंकम इबी आई टीडिये देख सकते हैं इसके अंदर भी जबर्दस हमें ग्रोथ होते हो देखने मिल रहे हैं हाला कि यहां पर ऑपरेडिंग प्रॉफिट कुछ भी बताया नहीं गया है यह सब बात हैं प्रदस तेजी देखने मिल रहे हैं 462 से 521 EPS देख सकते हैं यानि कि 751 से 116 देखने को मिल रहे हैं साथी साथ नेक्स लेल पर यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगी जो कि इसके अन्यूल रिजल्स के बारे में यह तो हमने बात कर लिए थी पिछले यह जो कौटर ऑन करना चाहूंगी आपको सूं आप यहां पर देख सकते हैं हमें नेगीटिव को मिला लाइदे को आप वैल्यूं भी देख सकते हैं सेल्स की आपको देखने को मिलेगी हाप फॉट्टी थाउजं वन हांड़ हांड़ों की और वहीं आप पर देखने हूं मेले वादे हुझ Eddy 90-0 इंकम आप 7.1 क देखने की मिल रहा है और यहां भी तेज़ी बंते हो Il Campus आपको यहां पर 107 जो यहां तो ये जो values के अंदर आपको growth होते हो देखने को मिल रहे है इससे ये आपको सोचना है जो इसके आने वाले results है जो की debt आपको जो भी आपको पता चलेगी तो उसके जो उपर से हाँ पर अंदाज लगा जा रहे हैं तो ये results कितने शानदार रहने वाले इसके बारे में आप सो आपको देखने को मिलेगा यहां पर हाली में हाँ पर देखने को मिलेगी 12th 2021 यानि कि 12th में को extraordinary shareholders meeting हैं पर होते हुए हमें देखने को मिली साथ यहां पर share corporation earning release होते हो देखने मिली finance year 2021 की और next level पर हैं पर आपको देखने को मिलेगा 10 5 2021 को आपको यहां पर देखने को मिलेगा panasonic corporation finance year 2021 earning release होते हुए यह जो कर जिसके हमें events देखने को मिल रहे हैं stock की जो के past के है और साथ ही साथ यहां पर upcoming sector की जो event है वो भी मैं आपको बता देना चाहूंगी जैसे हमने पि 13th May 2021 यहां पर extraordinary shareholding meetings तो होती हुए हमें देखने को ही मिली और साथ ही साथ यहां पर आपको next level पर देखने को मिलेगा यह जो इनका project है इंटेरियम 2021 earning release तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा लार्जन precision co limited इंटेरियम 2021 यहां पर earnings release होते हुए देखने को मिलेगे आपको 15th July 2021 को और साथी साथ इसका sharp corporation देख सकते हैं आप यहां पर 23 July 2021 को दे यह कुछ इसके upcoming event आपको देखने को मिल सकते हैं तो आप इसको बंदे नज़र रखते हैं सोच सकते हैं कि डिक्सान टेक्ल टेक्लोजी में आगे क्या कुछ होने वाला है next related यहां पर बात करना चाहूंगी मैं आपको जो कि इसके upcoming events के बारे में डिक्सान टेक्लोजी इंडिया लिमीटेड के तो यहां पर आपको 24th May 2021 फाइनांशियर 2021 अर्निंग रिलीजेज होने वाली है यहां पर 24th May 2021 को और साथी साथ यहां पर जो कुछ इसकी पिछली बात यानि कि जो आने वाली बात है वो आपको बताना चाहिए क्वाटर वन 2021 यह नेक्स अलग अलग इसकी जो अपकमिंग इंवेड से इनके बारे में सारी जान करें आपको यहां पर मिल जाएंगी तो आपको 10 एट 2021 को क्वाटर वन 2022 अर्निंग रिलीज होते वे देखने को मिलेगी साथ इंकर इंटेरियम के बारे में और आगे भी कु को रिमेंबर कर लेना अब मैं इसके नेट सेल्स के बारे में आपको बात करना चाहूंगी तो आप इससे अंदर लगा सकते यहां पर देख सकते यह अन्य बेसिस पर कैसी इसकी ग्रोथ होते हैं आपको देखने मिल रहे हैं इसके बारे में देखनेंगे तो ठाउजन एटी देख सकते हैं जो कि पिछले 2018 को देखा जाए तो 363 परसेंटेज के देखने को मिले थे वहीं इसमें थोड़ी सी गिराउट आई थी 359 परसेंटेज के और इसमें जबर्दस तेजी बनते हो देखी 2020 में 419 परसेंट के और आप तो क्या तेजी बन सकती है आप इसके बारे में सोचे सकते हैं क्योंकि इसके प्लांस और जो हेल्स सेक्टर में इसका जो फोकस देखने को मिल रहा है अलग-अलग सेक्टर में मैं अपने इसके उपर बहुत सी बाते पहले भी कर चुके तो मैं इस बात को दवराऊंगी नहीं नेक्स लिएल पर अर्णिंग पर शेयर को मिल रहा है और इसका क्या लग सकता है आप इसके उपर से अंदाजल लगा सकते कौर्टर बेसिस पर टाली करकर आप यहां पर से देख सकते कि कितना जबर्दस लग सकता है नेट सेल्स आप यहां पर बताना चाहूंगी आपको मैं यहां पर नेगेटिवेटी देखने को मिली 2019 में उसके बाद 2020 के फर्स्ट कॉर्टर में देख सकते हैं कितना जबर्देश माई प्लस 6.9 परसेंट की यहां पर हमें नेटस देखने को मिली कॉर्टर और कॉर्टर बेस इस पर वापस इस टॉक के अंदर नेगेटिविटी भरी और यहां पॉजिटिविटी भरते हैं ज़रूर आपको देखने को मिलेगी तो जो इसके रिजल्टेट के रिलेड़ेड बात थी और साथी साथ जो इसके एक्सपेक्टेशन किये जारी है स्टॉक के बारे में इसके आप आंदर तर लगा सकते होगी कि दिक्सण टेक्नोलोजी के रिजल्टेट और रिजल्ट्स क्या कुछ रहे वाले हैं तो थैंक यू सो मच